श्रीकृष्ण यानी एक्टर नितीश भरदवाज इन दिनों अपनी दूसरी पत्नी आईएस स्मिता से चल रहे विवाद के कारण फिर से सुर्ख्यों में है तलाग की कारिवाही के बीच नितीश भरदवाज और उनकी पत्नी स्मिता के बीच मतबेद बढ़ते जा रहे है एक्टर ने हाल ही में अपनी अलग रह रही पत्नी स्मिता के खिलाफ मांस्तिक शोशन का आरोप लगाते हुए पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी हलाकि उनकी पत्नी का बयान भी सामने आया और उन्होंने नितीश के आरोपो को निराधार बताया है अब स्मिता ने नितीश भरदवाज की समपत्ती बेचने के लिए अदालत का दर्वाजा खट-कट आया है नीतीश भारदवाज के आरोपों के बीच श्री कृष्ण की दूसरी पतनी कोट पहुँची है उन्होंने नीतीश भारदवाज की संपती की बिक्री के लिए कोट से मदद मांगी है 23 वरी को इसमिता भारदवज ने मुंबई की फैमिली कोट से नीतीश की समपती की बिक्री के लिए मदद मांगी है उन्होंने तलाग के एवज में पैसों की मांगी है इसमिता ने ये भी आरोप लगाया है कि कोट के आदेश के बावजूद नीतीश बच्चियों की परवरिश के लिए एक रुप्या नहीं दे रहे हैं जबकि उन्हें हर महीने बेटियों के खर्च के लिए 10-10,000 रुपे देने का आदेश दिया गया थै इसमिताने कोट में नीतीश बच्च के वादे के मताबिक अपनी दोनों बेटियों के लिए 10-10,000 रुपे महीने की रकम की रिकवरी के लिए याचिका दायर की है इस याचिका को डारक हास्ट कहते हैं सूत्र ने कहा है कि अदालत ने प्रतिबदता को विदिवत दर्च किया है जिसके आधार पर एक अंत्रिमादे शिपारित किया गया है नितीश की एक्स वाइफ ने उनके पुराने सामान की बिक्री के लिए अदालत से गोहार लगाई है ताकि वो उस सामान से मिले पैसे से अपनी बेटियों की परवरिश कर सके वहीं जब इस मामली पर जादा जानकारी के लिए आईएस समिता के वकील चिन में वैद से जानकारी मांगी गई तब तक के लिए नमस्कार और दिखते रहिए जनक बार न्यूज